जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज का जो टॉपिक है वो JSSC CGL के लिए हिंदी व्याकरण लेकर मैं आया हूँ, जो मॉडल प्रैक्टिस सेट वन से है। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं और देखते हैं किस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। देखिए, सवाल है कि इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है, आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा बतानी है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो शब्द, ठीक है, किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का खास बोध कराता है उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे किसी का नाम अगर रहता है तो वो नाम क्या होता है, खास होता है। जैसे आपका नाम मान लीजिए राम है, तो आपको राम कह के बुलाए तो आप समझ गए कि हमको बुला रहे, तो आप वहाँ पर खास हो गए। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में किसी का नाम का बोध होता है। तो इसमें देखिए नाम कौन सा है, तो इसमें नाम आपका आ जाएगा मांडवी। नाम क्या हो जाएगा, मांडवी, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पंडित का स्त्रीलिंग बताइए। तो पंडित का स्त्रीलिंग बताना आपको। आप देखिएगा तो लगेगा कि सब इसमें स्त्रीलिंग ही है, लेकिन याद रखिए पंडित पुल्लिंग शब्द है और इसमें आईना प्रत्यय जोड़कर स्त्रीलिंग शब्द बनाया जाता है। आइन प्रत्यय जोड़कर स्त्रीलिंग शब्द बनाया जाता है। तो इसका क्या बनता है, पंडिताइन। पंडिताइन, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है भजंग। भजंग शब्द का अर्थ क्या है? तो देखिए भजंग शब्द का जो अर्थ होता है उसका मतलब होता है आपका सांप। क्या हो जाएगा, सांप। ठीक है, भजंग या भुजंग भी कह सकते हैं इसको, ये हो जाएगा आपका सांप। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है। इसमें जो दिया हुआ है इसमें कौन सा शब्द तत्सम है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा शब्द है जो इसमें तत्सम है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, कुपात्र तत्सम है। बाद बाकी सब क्या है, तद्भव है और देशी शब्द है। चलिए निम्नलिखित प्रश्न का निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। ठीक है, दादी ने कहानी सुनाई तो वाक्य का क्रमवाच्य निम्नलिखित में कौन सा है? ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि दादी ने कहानी सुनाई, इतना वाक्य हो गया। ठीक है, अब इस वाक्य का क्रमवाच्य, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, क्रमवाच्य आपको बताना है। तो क्रमवाच्य यानी अब याद रखिएगा क्रमवाच्य क्या हो जाएगा, क्रमवाच्य का हिंदी जान, इंग्लिश से, अगर हिंदी से नहीं समझ में आ रहा तो इंग्लिश से होता है पैसिव वॉइस। क्या होता है, पैसिव वॉइस। ठीक है, आप समझ में आपको आ गया होगा। एक्टिव टू पैसिव आप बनाते हैं तो उसमें इसी का प्रयोग होता है। तो क्या हो जाएगा, तो देखिए इसमें जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी।
एक मिनट, कितना नंबर है? पाँच नंबर। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, ठीक है। कहानी दादी द्वारा सुनाई गई, कहानी दादी द्वारा सुनाई गई, ठीक है, ये इसका आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है? व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है। चलिए क्या हो जाएगा इसका? वह दंड देने के योग्य है, या फिर चार विद्यार्थी नकल करते हुए पकड़े गए, या फिर मैंने यह पुस्तक पढ़ी, या फिर उन्होंने अभी अभी खाना खाया, क्या बनेगा? तो देखिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चार विद्यार्थी नकल करते हुए पकड़े गए, ये एकदम अशुद्ध है, ठीक है। इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा? चार विद्यार्थी नकल करते हुए पकड़े गए वाक्य लिए शुद्ध वाक्य क्या होगा? आप कमेंट करके बताइएगा। चलिए मैंने अगला जो सवाल है वो बहुत ही इजी है, इसलिए आप हिंदी को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इसमें क्या है, इसमें जो है आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है। तो शुद्ध वर्तनी जिसका है उसको बताना है। तो देखिए इसमें शुद्ध वर्तनी, आप देखिए इसमें माननीय है, तो माननीय नहीं होता है और माननीय नहीं होता है, याद रखिएगा। आपका ऑप्शन सी माननीय, तो माननीय ये शब्द सही है, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, याद रखिएगा। चलिए पुनर्जन्म शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? पुनर्जन्म शब्द का सही संधि विच्छेद आपको बताना है, तो क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, पुनर्जुड़ जन, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, हानि लाभ में कौन सा समास है? हानि और लाभ में कौन सा समास है? हानि और लाभ में तो हम लोग जानते हैं कि जहाँ और डैश का प्रयोग, बीच में यहाँ डैश का प्रयोग किया है, तो जहाँ डैश का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, वहाँ पर हानि और लाभ कहलाता है। क्या कहलाता है? हानि और लाभ। तो इसमें जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो हानि और लाभ वाला कौन समास होता है उसको जान लीजिए, जिसमें और लगा रहता है, जिसमें बीच में और लगा रहता है, उसके जगह अगर हाइफिन का प्रयोग किया है तो वहाँ द्वंद्व समास होता है। कौन समास होता है? द्वंद्व समास। तो यहाँ पर तो द्वंद्व समास दिख नहीं रहा है, एक भी द्वंद्व समास नहीं है, ठीक है। तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए प्रयोग की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? तो प्रयोग की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं ये आपको बताना है। तो जान लीजिए प्रयोग की दृष्टि से क्रिया के पांच भेद हैं, याद रखिएगा इसको। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है।
निम्न में से, निम्न में कौन सा नाम कृष्ण का प्राय नहीं है? कृष्ण का प्राय यानी कृष्ण का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए जगन्नाथ तो कृष्ण का पर्यायवाची शब्द है, केशव भी है, माधव भी कहा गया है इनको, लेकिन केटव नहीं कहा गया है, इसलिए क्या हो जाएगा आपका? केटव। क्या हो जाएगा? केटव, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए, अनुराग का सही विलोम शब्द चुनिए। अनुराग का सही विलोम शब्द क्या होगा आपको बताना है। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा विराग। क्या हो जाएगा? विराग, याद रखिएगा। चलिए निम्नलिखित थोड़ा छोटा कर लेते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से एक शब्द चुनिए। जो शत्रु की हत्या करता है तो उसको क्या कहते हैं? जो शत्रु की हत्या करता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहेंगे शत्रु, शत्रुघ्न। क्या कहेंगे? शत्रुघ्न, याद रखिएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। जूतियों में दाल बांटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जूतियों में दाल बांटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, लड़ाई झगड़ा होना। ठीक है, यही होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वीर रस का अस्थायी भाव क्या होता है? वीर रस का अस्थायी भाव क्या होता है? इसका आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, उत्साह। चलिए आगे जो सवाल है उस पर चलिए। निम्नलिखित में योग रूढ़ शब्द चुनिए। योग रूढ़ शब्द, आपको योग रूढ़ शब्द इसमें चुनना है। तो देखिए योग रूढ़ शब्द जो होता है वो आपका क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चक्र पानी। ठीक है, चक्र पानी। चलिए आयोगवाह कहा कहा जाता है, किसको कहा जाता है आयोगवाह? यहाँ पर आकार होना चाहिए था जो नहीं दिया है। आयोगवाह कहा जाता है तो किसको कहा जाता है? तो देखिए आयोगवाह जो है कहा जाता है विसर्ग को। किसको कहा जाता है? विसर्ग को, याद रखिएगा। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयोग होता है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयोग होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, प्राण। उसके प्राण उड़ गए। देखिए गए तो बहुवचन में प्रयोग हो रहा है। सत्याग्रही का संधि, सही संधि विच्छेद क्या है? तो देखिए सत्ता, सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद, तो सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद होता है सत्य जोड़ आग्रह। सत्य जोड़ आग्रह किसमें है? उसको देखिए ऑप्शन डी में है। चलिए उपकुल में कौन सा समास है? उपकुल में कौन सा समास? देखिए अव्ययी भाव समास जो होता है उसमें पहले अव्यय से स्टार्ट होता है। किससे स्टार्ट होता है? अव्यय से। तो इसमें जो है आपका, इसमें अव्ययी भाव समास, क्योंकि उप जो है, उप क्या है? उप आपका अव्ययी भाव है, तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए वह पहुंच ही होगा, वह पहुंचता ही होगा, यहाँ पर मिट गया है, वह पहुंचता ही होगा, वाक्य में क्रिया का काल क्या होगा? तो देखिए वह पहुंचता ही होगा वह तो वाक्य में क्रिया का काल आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आसन्न भूत, ऑप्शन डी, आसन्न भूत, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। चलिए, अनेकार्थक शब्द अब्ज के गलत विकल्प का चयन कीजिए। अब्ज का गलत विकल्प का चयन की करना है, अब्ज का अनेकार्थी शब्द है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, मेघ। अब्ज के गलत विकल्प का मेघ मतलब अब्ज मतलब मेघ नहीं होता है। चलिए इधर देखते हैं, सौम्य शब्द का विलोम है, सौम्य शब्द का विलोम कौन सा है? देखिए सौम्य शब्द का विलोम कौन सा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सौम्य शब्द का विलोम उग्र है, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, चांदनी का पर्यायवाची शब्द बताना है, तो चांदनी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो हो जाएगा मयंक, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल, नीम हकीम खतरे जान का अर्थ क्या होगा? तो नीम हकीम खतरे जान का अर्थ होता है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, जिसको अधूरा ज्ञान होता है वो हानिकारक होता है। चलिए अगला है, पीरी का तद्भव शब्द, पीरी का तद्भव शब्द क्या है? तो देखिए पीरी का तद्भव शब्द आपको बताना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पिया, याद रखिएगा। चलिए आगे है, किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? किसकी वर्तनी अशुद्ध है ये आपको बताना है। तो इसमें लंगर दिया हुआ ये शुद्ध है, बुझक्कड़ जो दिया हुआ है बुझक्कड़ ये भी शुद्ध है, कोंकण ये भी शुद्ध है, भुक्खड़ देखिए भुक्खड़ ये आपका गलत है, ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी, यहाँ मुखड़ होना चाहिए था। चलिए निम्नलिखित में एक वाक्य त्रुटिपूर्ण है, कौन सा त्रुटिपूर्ण है ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें निरपराधी को सजा नहीं देनी चाहिए, वह सकुशल घर पहुंच गया, या फिर मोती सिप में पलता है, या व्यापारी ने पाँच कुंतल कोयला खरीदा। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, निरपराधी को सजा नहीं देनी चाहिए, ये त्रुटिपूर्ण है। चलिए गिरा हुआ के लिए एक शब्द है, इसमें कौन सा होगा गिरा हुआ के लिए? तो इसका आंसर क्या होगा? ये हो जाएगा आपका पतित, गिरा हुआ नहीं पतित, याद रखिएगा। चलिए हिंदी काव्य रसों की कुल संख्या कितनी है? हिंदी काव्य रसों की कुल संख्या कितनी है? तो हिंदी काव्य रसों की कुल संख्या नौ है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये था व्याकरण का टॉपिक, और इसका अगला पार्ट जो है लेकर आऊँगा मैं, अनुच्छेद पर आधारित लेकर आऊँगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।